विद्यार्थियों, सुप्रभात। देवरिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। विद्यार्थियों, पिछले व्याख्यान में हम सभी ने कबीर दास जी के द्वारा रचित साखियों का अध्ययन किया। साखियों के माध्यम से कबीर दास जी ने मनुष्य जीवन के लिए उपयोग करने के लिए कई प्रकार के उपदेश दिया। जैसे ईश्वर में राम रहीम में भेद न करना, ज्ञान प्राप्त करने के लिए विनम्रता का भाव अपनाना, अहंकार को त्याग करना तथा राम और रहीम में भेद न करके एक ईश्वर की उपासना करना, निर्गुण ब्रह्म की उपासना करना, दोनों व्यक्ति, दोनों संप्रदायों के लोगों को, हिंदू और मुस्लिम दोनों संप्रदाय के लोगों को कबीरदास जी ने मतभेद को भुला करके एक ईश्वर की उपासना करने की प्रेरणा दिया है। काबा काशी राम और रहीम में भेद न करके जो मनुष्य ईश्वर का भजन करता है, उसी का जीवन सार्थक है। मनुष्य का जो जीवन उद्देश्य है, वो ईश्वर भक्ति है। जो व्यक्ति खुदा और ईश्वर के अंतर में न पड़ करके उस भेदभाव पूर्ण सोच से ऊपर उठ करके जो व्यक्ति ईश्वर का भजन करता है, उसका जीवन सार्थक है। यही जीवन का सत्य है। सच्चे संत के बारे में उसने बताया कबीरदास जी ने कि जो मनुष्य पक्ष और विपक्ष में भेद न करके निष्पक्ष भाव से ईश्वर का गुणगान करता है, वही सच्चा संत कहलाने का हकदार है। इस तरह से कबीरदास जी ने भक्ति के लिए यह बताया कि मनुष्य को इस संसारिक विषय वासनाओं से ऊपर उठ करके क्रोध, लोभ, मोह से, क्रोध, लोभ, मोह को त्याग करके ईश्वर का भजन करना चाहिए। जन्म के संदर्भ में बताया कि श्रेष्ठ कुल में जन्म लेना ही महत्वपूर्ण नहीं है, हमारा कर्म श्रेष्ठ होना चाहिए। सोने के कलश में भरा हुआ मदिरा जिस तरह से निंदा का पात्र होता है, उसी प्रकार से यदि श्रेष्ठ कुल में व्यक्ति जन्म लेकर के श्रेष्ठ कार्य न करे तो वह निंदा का पात्र बन जाता है, उसके कुल की श्रेष्ठता महत्वहीन हो जाती है। विद्यार्थियों, कबीरदास जी के द्वारा रचित साखियों के बाद हमें शब्द पढ़ना है। शब्द एक जो पहला पद है, इस पद में कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य जो है, व्यर्थ में ईश्वर को इधर उधर ढूंढता फिरता है, मंदिर में, मस्जिद में, विभिन्न प्रकार के क्रिया, कर्म, योग, वैराग आदि में ईश्वर को ढूंढता रहता है, ईश्वर की तलाश में विचरण करता रहता है। तो इसके लिए कबीरदास जी कहते हैं कि वह तो कणकण में विद्यमान है ईश्वर। कबीरदास जी बताते हैं कि ईश्वर तो कणकण में विद्यमान है, इस बात की शिक्षा देते हैं। पंक्तियाँ शब्द की इस प्रकार हैं। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। ना तो कौने क्रिया कर्म में, नहीं योग वैराग में। खोजी हो तो तुरते मिली हो पल भर की तलाश में। कहे कबीर सुनो भाई साधो, सब श्वासों की श्वास में। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। विद्यार्थियों, यहाँ पर देखिए, मोको शब्द का अर्थ है मुझे, ढूंढे मतलब खोजना, ढूंढे शब्द का अर्थ है खोजना, वंदे मतलब मनुष्य को कहा गया है। देवल शब्द का अर्थ है देवालय। आगे है बैराग। बैराग शब्द का अर्थ है घर बार छोड़ करके ईश्वर की तलाश करना।
संन्यासी बन जाना। तो यहाँ तालाश मतलब खोज। साधु शब्द क्या है? सज्जन व्यक्तियों। श्वासों के श्वास में, हर श्वास में जो सांस हम लेते हैं, हर श्वास में ईश्वर विद्यमान है, ऐसा कबीरदास जी कहते हैं। तो यहाँ लिखते हैं, मोको कहाँ ढूंढे बंदे। जो प्रस्तुत शब्द है, प्रस्तुत शब्द क्षितिज पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत कबीर के द्वारा रचित शब्द से लिया गया है। यहाँ कबीरदास जी कहते हैं, ईश्वर सर्वत्र व्याप्त है। उसे किसी मंदिर, मस्जिद, तीर्थ अथवा धार्मिक विवेचनाओं के द्वारा प्राप्त करना असंभव है। यदि मनुष्य के हृदय में ईश्वर से मिलने की तीव्र और सच्ची प्यास हो तो वह उसे क्षण भर में अपने अंदर ही प्राप्त हो जाएगा। परमात्मा तो स्वयं मनुष्य के अंदर अपने रहने की जगह बता देते हैं। ईश्वर के बारे में कबीरदास जी कहते हैं कि हे मनुष्य, व्याख्या इस प्रकार है, हे मनुष्य, तुम मुझे कहाँ कहाँ खोज रहे हो? मुँह को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में है। हे मनुष्य, तुम मुझे कहाँ कहाँ ढूंढ रहे हो? मैं तो तुम्हारे पास में ही हूँ। इसको ईश्वर की अनुभूति करने की आवश्यकता है। मैं मंदिर, ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना मैं मंदिर में हूँ, ना मस्जिद में हूँ, ना ही काबा और कैलाश में हूँ। वहाँ पर मेरी प्राप्ति नहीं संभव नहीं है। ना तो कौने क्रिया कर्म में, नहीं योग वैराग में। न तो मैं किसी प्रकार के धार्मिक कर्मकांड में, क्रियाकलाप में, योग साधना और वैराग में वास नहीं करता मैं। न तो कौने क्रिया कर्म में, नहीं योग वैराग में। कि मैं किसी क्रिया कर्म में, योग वैराग में, योग साधना में मैं नहीं प्राप्त हो सकता हूँ, मेरा वास नहीं है। कबीरदास जी कहते हैं, खोजी होए तो तुरते मिले पल भर की तालाश में। यदि कोई व्यक्ति सच्चा, सच्चे मन से मुझे खोजता है तो वह मुझे क्षण भर में ही पा सकता है। पल भर की, पल भर का मतलब है क्षण भर में ही। खोजी होए तो तुरते मिले पल भर की तालाश में। यदि कोई सच्चा खोज करने वाला है तो क्षण भर में मुझे प्राप्त कर लेता है। इसका कारण है, बताते हैं कबीरदास जी, कहे कबीर सुनो भाई साधो, सब श्वासों की श्वास में। कबीरदास जी कहते हैं, हे सज्जन मनुष्यों सुनो कि मैं तुम्हारी सांसों के सांस में निवास करता हूँ। जो हम सांस लेते हैं उस सांसों में मेरी अनुभूति करो। कबीरदास जी के कहने का अर्थ है, परमात्मा मनुष्य की प्रत्येक सांस में विद्यमान रहता है, अर्थात मनुष्य के अंतर में, तथा वह मंदिर और कर्मों से प्राप्त नहीं हो सकता। व्यर्थ में मंदिर मस्जिद में ईश्वर को ढूंढना, काबा और कैलाश इत्यादि में जाकर के ईश्वर को खोजना, ईश्वर वहाँ प्राप्त होने वाला नहीं है। यहाँ पर कबीरदास जी ने ईश्वर की सर्वव्यापकता को उजागर किया है। इस शब्द में कबीरदास जी ने ईश्वर की सर्वव्यापकता को उजागर किया है। जो मनुष्य धार्मिक आडंबरों में ईश्वर को खोजते हैं, विभिन्न क्रियाकर्म में खोजते हैं, तो कबीरदास जी ने उन धार्मिक आडंबरों को खंडित करने का प्रयास किया है। मैं मस्जिद काबे कैलाश योग वैराग में अनुप्रास अलंकार है। पद की स्वर सामंजस्यता परिपूर्ण है। शब्द में गेयता का गुण विद्यमान है। विद्यार्थियों, इस शब्द के किसी पंक्ति का व्याख्या या शब्द अर्थ आपको समझ में नहीं आता है तो आप पूछें। धन्यवाद।